Hello friends, I am Anmol. Friends, हम पार्ट 1 में chemistry कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख चुके थे, ये पार्ट 2 है। फ्रेंड्स, हम ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार पूछे जाते हैं वह क्वेश्चन देख रहे हैं। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी या किसी अदर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए entrance exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन बहुत ही यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। 26, दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना है जो काफ़ी कठोर है? A copper chloride, B calcium phosphate, C calcium carbide, D calcium carbonate. Friends, इसका राइट आंसर है कैल्शियम फास्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इमली में कौन सा अम्ल है? ए मैथेनोइक अम्ल, बी टर्रिक अम्ल, सी लैक्टिक अम्ल, डी ऑक्जेलिक अम्ल। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है टर्टरिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपचयन उपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? ए ऊष्माशोषी अभिक्रिया, बी रेडॉक्स अभिक्रिया, सी अवक्षेप अभिक्रिया, डी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है रेडॉक्स अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दानेदार जस्ता पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? A hydrogen gas, B sulphur dioxide, C oxygen gas, D कोई गैस नहीं। फ्रेंड्स, इसका आंसर देखें, ए हाइड्रोजन गैस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना भोजन ग्लूकोज तैयार करते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? ए विस्थापन, बी विघटन, सी प्रकाश रासायनिक, डी अवक्षेपण। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है सी प्रकाश रासायनिक। क्वेश्चन है, जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा ए कम क्रियाशील है, बी अधिक क्रियाशील है, सी समान क्रियाशील है, डी अन्य। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है अधिक क्रियाशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंगूर का किण्वन करना एक ऑप्शन है। ए रासायनिक परिवर्तन है, बी भौतिक परिवर्तन है, सी रासायनिक और भौतिक परिवर्तन दोनों है, डी अन्य। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है रासायनिक परिवर्तन।
फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन्हें अच्छे से देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्रकृति का लौह उत्सर्जित होता है? ए लाल और चमकदार, बी नीला चमकदार, सी श्वेत चमकदार, डी हरा चमकदार। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है श्वेत चमकदार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ए लैक्टिक अम्ल, बी साइट्रिक अम्ल, सी मेथेनोइक अम्ल, डी एसिटिक अम्ल। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है डी एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन विजातीय यौगिक है? A plaster of Paris, B खड़िया, सी संगमरमर, डी चूना पत्थर। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है plaster of Paris. Next question है, नींबू के रस का पीएच मान लगभग होता है? A 10, B 2.2, C 12, D 14। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है 2.2। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी है? ऑप्शन है A baking soda, B sodium carbonate, C sodium chloride, D अन्य। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है A baking soda. Next question है, मुंह साफ करने के लिए किस प्रकार के मंजन का व्यवहार करना चाहिए जिससे कि दंत क्षय रोग जा सके? ए अम्लीय दंत मंजन, बी क्षारकीय दंत मंजन, सी उदासीन दंत मंजन, डी सभी। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है क्षारकीय दंत मंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन अधातु विद्युत का सुचालक है? A graphite, B copper, C sulphur, D Heera. Friends, इसका राइट आंसर है ग्रेफाइट। फ्रेंड्स, आंसर लिखने से पहले एग्जाम में हमेशा ध्यान रखें कि क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ें, क्योंकि कभी कभी हम क्वेश्चन ही रॉन्ग पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? A magnesium, B sulphur, C sodium, D chromium. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है सोडियम। सोडियम को हम को सोडियम एक ऐसी धातु है जिसे हम चाकू से काट सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्ता के अयस्क हैं? A zinc blade, B bauxite, C sodium chloride, D cinnabar. तो फ्रेंड्स इसके राइट आंसर देखें, जिंक ब्लेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलुमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा होती है? A hydrogen gas, B nitrogen gas, C carbon dioxide gas, D oxygen gas. Friends इसका राइट आंसर देखें, डी ऑक्सीजन गैस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन है? A 3%, B 4%, C 2%, D 5%। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 2%। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी धातु है जो अधिक ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती है? ए लोहा, बी सोना, सी पोटेशियम, डी एल्यूमिनियम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बी सोना। कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? A calcium, B nickel, C magnesium, D potassium. Friends इसका राइट आंसर देखें, ए कैल्शियम। फ्रेंड्स हमने इस वीडियो में जो chemistry के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो देखे। इससे पहले हम पार्ट 1 में भी कुछ क्वेश्चन देख चुके थे, ये पार्ट 2 है। इसके आगे हम अगली वीडियो पार्ट 3, पार्ट 4 में आगे ऐसी सीरीज चलती रहेगी और हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखते रहेंगे। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम का पेपर उठा के देखें तो chemistry का यदि वो है तो उसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स आप किसी भी सेंटर, किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं और यूनिवर्सिटी की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या किसी कोर्स की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, कोर्स क्या होता है, कितने ईयर का होता है, तो हमारे चैनल पर सारी इन्फॉर्मेशन है, आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। एंड फ्रेंड आपकी central university doctor Harisinghgour university Sagar में एडमिशन लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल में Dr Harisinghgour university के सारे course details, fees and previous year के पेपर, कट ऑफ, सारी वीडियो अपलोड हैं, आप वहां जाके देख सकते हैं। एंड फ्रेंड्स आप किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एंड हमारी जो वीडियो है इनमें कोई क्वेश्चन है या कोई आपका डाउट है आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछें, हम आपका रिप्लाई देंगे। एंड फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें एंड फ्रेंड्स को शेयर करें और entrance exam से रिलेटेड या एडमिशन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।